सामाजिक अनुसंधान, जैसा हम जानते हैं कि सामाजिक घटनाओं के अध्ययन से संबंधित है, जिसके अंतर्गत सामाजिक घटनाओं की खोज की जाती है, उनका पता लगाया जाता है, उनके कारणों को ज्ञात किया जाता है, उनके परिणामों को ज्ञात किया जाता है, कार्य कारण संबंधों की विवेचना की जाती है और इसके आधार पर अंततोगत्वा कंसेप्ट्स, अवधारणाएँ विकसित की जाती हैं, सिद्धांत प्रतिपादित किए जाते हैं कि एक घटना किन किन कारणों से घटित होती है और किसी घटना के घटित होने पर कौन कौन से सामाजिक परिणाम सामने आते हैं। सामाजिक अनुसंधान की बहुत सारी पद्धतियाँ हैं। पहले तो हम बात करेंगे कि सामाजिक अनुसंधान को हम दो वर्गों में वर्गीकृत कर सकते हैं। क्वालिटेटिव रिसर्च, जिसे हिंदी में गुणात्मक अनुसंधान कहते हैं, और दूसरा है क्वांटिटेटिव रिसर्च, जिसे हम मात्रात्मक या परिमाणात्मक अनुसंधान कहते हैं। गुणात्मक अनुसंधान के अंतर्गत बहुत सारी शोध पद्धतियाँ अपनाई जाती हैं और जैसा नाम से ही स्पष्ट है कि गुणात्मक अनुसंधान के अंतर्गत गुणात्मक तथ्य प्राप्त किए जाते हैं, क्वालिटेटिव फैक्ट्स प्राप्त किए जाते हैं, क्वालिटेटिव जो इंफॉर्मेशन है वो वो प्राप्त की जाती है। सामाजिक अनुसंधान, जैसा हम जानते हैं कि समाज से संबंधित है, समाज एक जटिल प्रक्रिया है, समाज को समझना मुश्किल है, समाज व्यक्तियों के समूह से निर्मित होता है, व्यक्तियों के मध्य होने वाली अंत्यक्रियाओं से संबंधित होता है और जिस प्रकार समाज की प्रकृति जटिल है, उसी प्रकार समाज को निर्मित करने वाले व्यक्तियों और उनके समूहों की प्रकृति भी जटिल है, उनको भी समझना बड़ा मुश्किल है। लेकिन चूँकि समाजशास्त्रियों का, समाज वैज्ञानिकों का ये नैतिक दायित्व है कि वो प्रत्येक घटना को समझें, तो वो अपनी पूरी कोशिश लगाते हैं, पूरा प्रयास करते हैं कि घटनाओं को समझें और घटनाओं को समझने में जितनी भी गुणात्मक शोध पद्धतियाँ हैं, उनमें एक प्रमुख है Vaiyaktik Adhyayan Paddhati, केस स्टडी मेथड, जिसका प्रयोग लंबे समय से मनोविज्ञान में तो होता ही रहा है, लेकिन वर्तमान में ये शोध पद्धति, केस स्टडी मेथड, मनोविज्ञान तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसका प्रयोग समाजशास्त्रीय अध्ययनों में भी किया जाता है। क्योंकि जैसा हम जानते हैं कि व्यक्ति जब अकेला होता है तो उसका व्यवहार बिल्कुल अलग होता है। जब वही व्यक्ति समूह से जुड़ जाता है, समूह के साथ रहता है, समूह में रहता है, अंतःक्रियाएँ करता है समूह के साथ में, तो उसी व्यक्ति का व्यवहार समूह से जुड़ने के बाद एकदम अलग हो जाता है।
तो समाज वैज्ञानिक जहाँ एक ओर व्यक्ति के सामाजिक व्यवहार का अध्ययन करता है, तो वहीं दूसरी ओर वह यह भी जानने का प्रयास करता है कि उसके मन में आखिर क्या चल रहा है और उसके अंदर चलने वाली जो क्रियाएँ हैं, जो उसकी मानसिक क्रियाएँ हैं, मानसिक सामाजिक मानसिक क्रियाएँ हैं, उनके परिणाम स्वरूप उसके सामाजिक जीवन पर, उसके सामुदायिक जीवन पर क्या-क्या प्रभाव पड़ रहे हैं। इसमें कोई संदेह नहीं कि Vaiyaktik Adhyayan Paddhati बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अंतर्गत व्यक्ति का, व्यक्तियों के द्वारा निर्मित समूहों का, संस्थाओं का, समुदाय का समग्र रूप से अध्ययन किया जाता है, संपूर्ण अध्ययन किया जाता है, गहन अध्ययन किया जाता है। यह बहुत ही प्रभावी महत्वपूर्ण पद्धति है, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इसके भी कुछ दोष हैं, इसकी भी कुछ सीमाएँ हैं, डीमेरिट्स हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, जो कि अनुसंधान की वैज्ञानिकता पर प्रश्न लगा, प्रश्न चिन्ह लगा देती हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं इस व्याख्यान के माध्यम से उन सीमाओं के बारे में, उन दोषों के बारे में, उन डीमेरिट्स के बारे में जो केस स्टडी मेथड से संबंधित हैं और जो इसके प्रयोग में पाई जाती हैं। सबसे पहली, सबसे पहला दोष केस स्टडी मेथड का यह है कि केस स्टडी मेथड केवल कुछ इकाइयों के आधार पर ही, कुछ इकाइयों तक सीमित होती है और उन इकाइयों के आधार पर ही निष्कर्ष निकाले जाते हैं, जो कि गलत भी हो सकते हैं। निश्चित रूप से अनुसंधानकर्ता ये मानकर चलता है कि कुछ लोगों पर निकाले गए अध्ययन सब पर लागू होते हैं, कुछ लोगों पर निकाले गए निष्कर्ष सब पर लागू होते हैं, लेकिन कई मामलों में ये चीज गलत हो सकती है। दूसरी चीज कि जो रिकॉर्ड है, चाहे वो डायरी हो, चाहे वो आत्मकथा हो, चाहे वो जीवन इतिहास हो या और कोई रिकॉर्ड हो, जिनको कि अनुसंधानकर्ता सही मान के चलता है, प्रामाणिक मान के चलता है, ऑथेंटिक मान के चलता है, वो रिकॉर्ड भी गलत हो सकते हैं। और ये कहना गलत नहीं होगा कि केस स्टडी मेथड, Vaiyaktik Adhyayan Paddhati, जहाँ एक ओर अनसाइंटिफिक है तो वही अनऑर्गेनाइज्ड मेथड है। इसमें किसी प्रकार का कोई संगठन सम्मिलित नहीं होता। इस विधि में इकाइयों के चुनाव व सूचना संकलन करने पर किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं रहता और न ही किसी वैज्ञानिक व संगठन, संगठित पद्धति का सहारा लिया जाता है। इस दृष्टि से यह एक अवैज्ञानिक और असंगठित पद्धति है। फिर असली बात यह है कि इसमें पक्षपात की संभावना रहती है।
क्योंकि अनुसंधानकर्ता निश्चित रूप से इकाइयों के संपर्क में आता है, उनके साथ अंतःक्रिया करता है और उनसे इस प्रकार जुड़ जाता है कि कई बार जो है जो इकाइयाँ हैं उनका उनका व्यवहार, उनका इम्प्रेशन अनुसंधानकर्ता पर इस हद तक पड़ जाता है कि वो फिर आ, सही मूल्यांकन नहीं कर पाता, सही विश्लेषण नहीं कर पाता, सही निष्कर्ष नहीं निकाल पाता और मूल्यांकन और निष्कर्ष निकालते समय वो कहीं ना कहीं पक्षपात की भावना वहाँ पर उसके अंदर आ जाती है। और असली बात फिर दूसरी बात ये कि ये जो पद्धति है केस स्टडी मेथड, ये सैंपल मेथड पर आधारित नहीं है। It is not based on sampling method. तो मैं यही कहना चाहूँगा कि ये इससे जो प्राप्त तथ्य प्राप्त होते हैं वो पूर्णतः प्रामाणिक नहीं होते, अप्रामाणिक भी हो सकते हैं, ऑथेंटिक नहीं होते, इसमें कहीं ना कहीं पक्षपात हो सकता है। फिर अधिक समय और धन भी लगता है इसके प्रयोग पर, पैसा बहुत लगता है, समय बहुत लगता है, लोगों से मिलना पड़ता है, उनके बार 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 साक्षात्कार लेना पड़ता है, उनके व्यवहार को देखना पड़ता है और अध्ययन तो सीमित है ही इसमें। और जहाँ तक जीवन इतिहास की बात है, बायोग्राफीज की बात है, तो अक्सर देखा जाता है कि जो जीवन इतिहास होते हैं उसमें तारीफें ज़्यादा की जाती हैं और व्यक्तियों के दोष या उनकी बुराइयाँ कम लिखी जाती हैं। ऐसा ऐसे बहुत कई कारणों से ऐसा होता है। तो जीवन इतिहास भी वो जो है कई बार दोषपूर्ण निकलते हैं। तो मेरा तो यही मानना है कि ये जो शोध पद्धति है वो पूर्णतः प्रामाणिक नहीं है। इसके द्वारा निकाले गए जो परिणाम है, निष्कर्ष हैं, वो भी दोषपूर्ण होते हैं, ये असंगठित है। आ, लेकिन फिर भी अगर हम ये कहें कि ये दोषपूर्ण है, इसकी उपयोगिता नहीं है, इसका महत्व नहीं है, तो ऐसा कहना गलत होगा। ये पद्धति दोषों के बावजूद भी, लिमिटेशंस के बावजूद भी एक महत्वपूर्ण शोध पद्धति है जो अनुसंधानकर्ता को, शोधकर्ता को किसी भी सामाजिक इकाई के बारे में गहन, संपूर्ण, सूक्ष्म सूक्ष्म अध्ययन करने में सफल बनाती है। धन्यवाद।